हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कचौरी से भी टेस्टी एकदम कुरकुरा और चटपटा नाश्ता, जिसे हम उबले आलू और गेहूं के आटे से बनाएंगे। ना तो इसमें आटा लगाना है और ना ही बेलना है। झटपट पाँच मिनट में आप इस नाश्ते को बनाकर मेहमान हो या फिर बच्चे उनके लिए तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा दी, आप पैन भी ले सकते हैं। थोड़ा सा तेल डालेंगे, एक चौथाई चम्मच इसमें हम काली सरसों डालेंगे या इसे राई भी कहते हैं कुछ लोग। साथ में हम यहाँ पर एक चौथाई चम्मच जीरा डाल रहे हैं। अब दोनों चीज़ों को हमें बहुत अच्छे से चटकाना है, क्योंकि जितने अच्छे से चटकेंगी, भुनेंगी, उसका फ्लेवर उतना ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो ये देखिए दोनों चीज़ों ने बहुत अच्छे से कलर चेंज कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर एक टुकड़ा अदरक का कद्दूकस कर कर डाल रहे हैं, इससे बहुत अच्छा टेंट आएगा नाश्ते में। दो हरी मिर्ची बारीक कट कर कर डाल रहे हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं, या आप तीखा कम खाते हैं तो आप एक हरी मिर्ची भी यहाँ पर डाल सकते हैं, एक मिर्ची को आप स्किप कर दीजिए। और यहाँ पर देखिए अदरक और मिर्ची को भी मैंने भून लिया है। और अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप यहाँ पर अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। साथ में ही एक चम्मच मैंने यहाँ पर सफ़ेद तिल ऐड कर दी है। इससे जो हमारा नाश्ता है खाने में स्वादिष्ट तो लगेगा ही, देखने में भी अच्छा लगेगा। और साथ में अब हम यहाँ पर डाल दे रहे हैं एक कप भरकर पानी। तो एक कप पानी ले लिया है। आप यहाँ पर मेज़रमेंट के लिए कटोरी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कोई भी बर्तन आप सेट कर लीजिए, चाहे गिलास, चाहे कप, चाहे कटोरी। अब इसमें हम यहाँ पर आधा चम्मच चिली फ्लेक्स का डाल रहे हैं। चिली फ्लेक्स ना हो तो आप यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और हल्के से टिंट और तीखेपन के लिए हमने थोड़ा सा यहाँ पर काली मिर्च पाउडर डाला है और साथ में ऐड किया है स्वाद अनुसार नमक। अब देखिए सारी चीज़ों को मिक्स कर रहे हैं हम। उसके बाद पानी में आप देख सकते हैं हल्का हल्का उबाल आना स्टार्ट हो गया है। तो अब गैस की फ्लेम हम यहाँ पर कम कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक कप गेहूं का आटा। तो गेहूं का आटा वही है जिससे हम रोटी या चपाती बनाते हैं अपने घरों में। अब इस आटे को हम इसमें अच्छे से धीरे-धीरे मिक्स करते जाएंगे। फ्लेम को हमें यहाँ पर कम ही रखना है। और देखिए जैसे कि ये गेहूं का आटा है, ये एकदम से बहुत अच्छे से सख्त हो गया है। मुझे इसको यहाँ पर थोड़े प्रेशर के साथ ही अच्छे से मिक्स करना पड़ रहा है, क्योंकि हम सूजी या मैदे का इस्तेमाल करते हैं तो वो इतना सख्त नहीं होता, वो थोड़ा सॉफ्ट रहता है। पर ये गेहूं का आटा है तो ये अच्छे से सख्त हो गया है। अब गैस की फ्लेम बंद कर कर इस मिक्सचर को हम ट्रांसफ़र कर देंगे आटा लगाने वाले बर्तन में, कोई बाउल हो या परात हो या थाली हो। और उसके बाद इसमें हम गरम-गरम में ही एक उबला हुआ आलू कद्दूकस कर देंगे। आप मैश भी कर सकते हैं, पर क्या है ना कि मैश में गुठली वगैरह रहने का खतरा है और हमें इसमें गुठली बिल्कुल भी नहीं चाहिए। और अगर आप छोटे आलू ले रहे हैं तो आप यहाँ पर दो ऐड कर सकते हैं, और अगर बड़ा आलू है तो एक ऐड कर दीजिए।
साथ में बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड कर दी है और इसको गरम-गरम में ही हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए बिल्कुल आटे की फॉर्म में आ गया है। अगर आपको मिश्रण चिपका चिपका लगे तो आप हल्का सा यहाँ पर तेल का हाथ भी लगा सकते हैं, यानी कि जो भी आप यहाँ पर कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करते हैं उसका हाथ लगाकर इस आटे को एक जगह इस तरीके से स्मूथ करते हुए हम इकट्ठा कर लेंगे। तो चलिए ये हमारा आटा लगकर तैयार है। अब उसके बाद हम इसमें से ले रहे हैं इस तरीके से एक छोटा सा पेड़ा और इसको हम इस तरीके से कटलेट की शेप भी दे सकते हैं या कोई भी शेप दे सकते हैं जिस तरह से आप इस नाश्ते को बनाना चाहते हैं। तो मैं इस नाश्ते को टिकिया की शेप देकर सारे नाश्ते को यहाँ पर बनाकर तैयार कर रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको तैयार कर लिया है नाश्ते को। अब लेके चलते हैं इसे गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने दो चमचे तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। उसके बाद फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम कर दिया है। गेहूँ आटे का नाश्ता है, अगर तेज में पकाएंगे तो क्या होगा, आटा कच्चा रह जाएगा अंदर से, और कम में पकाएंगे तो ये तेल को सोख कर लेगा। तो मीडियम फ्लेम पर अलट पलट कर दो से तीन बार में इस नाश्ते को हम क्रिस्पी कुरकुरा होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए झटपट वाला नाश्ता बनकर हमारा तैयार है। इसे आप आलू की कचौरी भी कह सकते हैं, पर बिना मेहनत वाली आलू की कचौरी। तो झटपट बन गई है हमारी ये आलू की कचौरी। बच्चों के टिफिन में दीजिए, मेहमानों को दीजिए या फिर सफ़र में ले जाइए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है और सबको बहुत पसंद आती है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.